डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 16 May 2023 ट्यूसडे यानी कि मंगलवार के दैनिक Rashifal के बारे में। सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिख कर जाइएगा। पंचांग इस तरह से: तिथि द्वादशी, नक्षत्र उत्तर भाद्रपद, योग प्रीति, करण कौलव, वार मंगलवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 5:30 AM पे उदय होकर अस्त होंगे 7:05 PM पर। चंद्रमा मीन में रहेंगे, नक्षत्र उनका रहेगा उत्तर भाद्रपद। सूर्य महाराज वृषभ में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा कृतिका। विशेष मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त 4:07 AM से 4:48 AM, Abhijit मुहूर्त 11:50 AM से 12:45 PM और अमृत काल 5:18 AM से 6:52 AM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 3:41 PM से 5:23 PM और गुलिक काल 12:18 PM से 2 PM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्त में यदि आपको घर से निकलना है तो बजरंग बाण का या हनुमान बाहुक का पाठ करके ही एक बार घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष, दिन आज का ठीक ठाक सा है, और जल्दबाजी से बचिएगा। दिन वैसे भौतिक जीवन में कुछ ना कुछ प्राप्त करने वाला है, कुछ ना कुछ आपको धन के स्वरूप में अच्छा देकर जा सकता है, कुछ कार्य आपके बन सकते हैं, लेकिन आज जल्दबाजी बहुत ज़्यादा रहेगी, उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। ज़्यादा सोचिएगा मत, ज़्यादा विचार मत कीजिएगा। आज का दिन अपने मस्तिष्क को थोड़ा सा आराम दीजिएगा, क्योंकि एक बार वो ओवर थिंकिंग के प्रोसेस में आ गए तो प्रॉब्लम बढ़ती रहेगी। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। करियर, ह्यूमन रिसोर्स से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। बिजनेस, कुछ अगर इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं आने वाले दिनों में, थोड़ा सा और डिटेल में जाइए उस चीज़ के। मैं ये नहीं कह रहा कि इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, क्योंकि जो लोग बिजनेस करते हैं उनको समय समय पर थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, लेकिन थोड़ा सा डिटेलिंग में और जाइए। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, जजमेंटल बहुत रहेंगे आज, जजमेंटल कमेंट्स बहुत पास कर सकते हैं, तो थोड़ा वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। वैवाहिक जीवन, पैसों की बात गलती से भी आज छेड़ी तो झगड़े होंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत अच्छा दिन है। कुछ वेट कर रहे थे, किसी चीज़ का वेट कर रहे थे, कोई न्यूज़ का वेट कर रहे थे, उन चीज़ों के संबंध में कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त होगा। सेहत, आँखों की प्रॉब्लम और इंटेस्टाइन से जुड़ी कोई प्रॉब्लम तंग कर सकती है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, फिर से लाभ स्थान बली है, तो वैसे तो सब कुछ ठीक दिख रहा है, बस जल्दबाजी पर आपको थोड़ा कंट्रोल करना है। उपाय यह है कि आपको बजरंग बली को एक घी का दिया अर्पण करके ओम हनुमते नमः मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक आपका सात, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। टॉरस ऋषभ, और देखिए दिन तो ठीक है, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि कभी-कभी बहुत अच्छा बनना भी प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, तो ज़्यादा अच्छा बनना भी, ज़्यादा इनोसेंट बनना भी आज के टाइम में नुकसानदायक हो सकता है। इस चीज़ पर थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा। आज का दिन वैसे आपके लिए अच्छा ही दिख रहा है, कुछ ना कुछ अच्छी न्यूज़ आ सकती है, प्रॉस्पेरिटी भरा दिन है। अगर घर खरीदना चाह रहे थे या प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे तो कुछ ना कुछ उसके संबंध में भी अच्छी न्यूज़ आ सकती है। इन्वेस्टमेंट थोड़ा अवॉइड कीजिएगा। शाम का समय ओवर थिंकिंग से भरा रहेगा। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा दिन दिख रहा है। आज कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहेगा। बिजनेस, कुछ बदलाव लाने पड़ेंगे तभी आगे बढ़ेगा बिजनेस आपका। लव लाइफ, चीज़ें अगर ख़राब चल रही थी तो आज का दिन भाग्य साथ देगा चीज़ों को सुधारने के लिए। वैवाहिक जीवन दिन बहुत सेंसिटिव है, तो कोई भी ऐसी बात मत छेड़िएगा जो आपको पता है कि बुरी डायरेक्शन में चीज़ों को लेके जा सकती है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा नहीं दिख रहा, आ, कुछ नेगेटिव न्यूज़ आ सकती है, चीज़ें आपके हिसाब से नहीं जाएंगी। जहाँ तक सेहत की बात है, वाटर रिटेंशन और चेस्ट की प्रॉब्लम सर्वाष्टक के हिसाब से आपका और दसवां स्थान अत्यंत बली है। कोशिश कीजिए कि वर्क लाइफ बैलेंस एक मेंटेन हो। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका छः, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। जेमिनाई, थोड़ा सा शांति बना के रखिएगा। दिन बहुत अच्छा है लेकिन शांति बना के रखना है, मन को शांत रखना है। कुछ हुआ है, किसी ने कुछ बुरा किया है, उनको माफ़ करके आगे बढ़िए। अधिकतम चीज़ों में मैं यही कहूँगा कि कोई आपसे के साथ बुरा करता है तो उनको अपने कर्मों पर छोड़कर आगे बढ़ना अच्छा रहता है। अदरवाइज़ उसी में आप घूमते रहेंगे और अपना जीवन ख़राब करेंगे, अपना समय ख़राब करेंगे। अगर ऐसा ही कुछ आपके साथ भी हुआ है, भूल कर आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। आज का दिन ज़्यादा फ्यूचर, ज़्यादा पास्ट नहीं सोचना, प्रेजेंट में रहना। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन बार बार ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ होता है कि आप पास्ट में भाग जाते हैं, तभी मैं कह रहा हूँ कि आज का दिन थोड़ा प्रेजेंट में रहिएगा। करियर, अगर आप हेल्थ केयर इंडस्ट्री से हैं या फैशन इंडस्ट्री से हैं, दिन अच्छा जाएगा। बिजनेस, बिजनेस में आज का दिन बहुत अच्छा। आज कुछ काम अटक, जो अटक रहे थे पूरे होंगे। अगर आप इवेंट मैनेजमेंट से जुड़ा कुछ करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ, और समय नहीं दे पा रहे अपने पार्टनर को या नहीं देना चाह रहे, जो भी है थोड़ा समय दीजिए तभी चीज़ें ठीक होंगी। वैवाहिक जीवन, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन दिख रही है और ये कन्फ्यूजन बढ़ती ही जा रही है, तो क्लियर कर लीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कमिटमेंट थोड़ा अपने स्टडीज़ के प्रति बढ़ाइए। सेहत के हिसाब से आँखों के रोग और पेट के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान बली है तो ठीक है, भाग्य का साथ मिलेगा, लेकिन जो मैंने चीज़ें बताई उनका ध्यान रखिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका सात, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। कैंसर, कर्क, दिन ठीक है। आज कहीं ना कहीं से रिकग्निशन प्राप्त हो सकता है। कुछ बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, पैसों की बात हो, बिजनेस की बात हो, जॉब की बात हो।
यहाँ पे अचानक से कोई निर्णय आज लिया गया तो थोड़ा प्रॉब्लम दे सकता है आपको। कुछ कार्य अवश्य पूर्ण होंगे, आज थोड़ा बहुत भाग्य का साथ भी मिलेगा। आपसे यही कहूँगा कि चीज़ों की डिटेल में जाइए। बहुत चीज़ें केवल ऊपरी ऊपरी तौर पर आप समझते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं और डिसीजन ले लेते हैं। इससे बचना पड़ेगा। इन्वेस्टमेंट नहीं, इन्वेस्टमेंट से थोड़ा बचिएगा आज। थोड़ा स्ट्रेस रहेगा, कई कारण हैं जो मिलकर आज आपको थोड़ा तनाव देंगे। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे दिन ठीक दिख रहा है, आ, लेकिन थोड़ा सेंसिटिव ज़्यादा रहेंगे कार्य क्षेत्र में, उससे बचना है। प्रोफेशनलिज्म दिखाना है। बिजनेस, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से है, लाभ होगा। लव लाइफ, कम्युनिकेशन का स्तर बार बार ख़राब हो जाता है, इस पर काम करना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन, चिंताएं बहुत घेर रखेंगी दोनों को और ओवर थिंकिंग भी आज परेशान कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा दिन है। जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों के रोग और एसिडिटी, सर्वाष्टक आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है। आ, कोशिश कीजिए कि अपने मानसिक संतुलन पर थोड़ा काम कीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रभावित आजकल आप लोगों से हो जाते हैं। जहाँ तक उपाय की बात है, आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका वन, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। लियो सिंह, थोड़ा सा संभल जाएं। आपके आसपास कुछ लोग हैं जो आपका बुरा चाहते हैं, लेकिन आपके सामने ऐसा बनते हैं कि उनसे अच्छा आपके लिए कोई नहीं सोचता। इन लोगों को समझने का प्रयास कीजिए। थोड़ा बहुत आपको आइडिया है, लेकिन फिर भी थोड़ा जागरूक रहिए। आज कई चीज़ें समझ आएंगी, आज कई चीज़ें आगे बढ़ेंगी। एक्शन ओरिएंटेड आज का दिन दिख रहा है। बोलिएगा कम, आज जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जीवन के बेसिक्स पर काम कीजिए। आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, लाइफस्टाइल है, इन सब चीज़ों पर काम करने का दिन है आज। करियर के हिसाब से ओवर थिंकिंग से बचिएगा, दिन तो ठीक है। बिजनेस, ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा और ना ही ज़्यादा फ्यूचर के बारे में सोचना है। आज का दिन सरलता पूर्ण निभाना है, बिताना है। अगर हेल्थ केयर इंडस्ट्री में है, दवाइयों से संबंधित कुछ काम है आपका, तो लाभ होगा। लव लाइफ, चीज़ें तो ठीक दिख रही हैं, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि आ, पुरानी बातें जो बार बार कन्वर्सेशन में आ जाती है उसको थोड़ा अवॉइड कीजिएगा। वैवाहिक जीवन बैलेंस लाने की कोशिश करनी है, अपने लाइफ पार्टनर की की भावनाओं को, उनके फीलिंग्स को समझना है। स्टूडेंट्स, आज का दिन ठीक ठाक सा है। आ, आप बहुत सेंसिटिव रहेंगे, ध्यान नहीं लग पाएगा पूरा। सेहत, एसिडिटी और नसों के रोग, सर्वाष्टक आपका आ, सप्तम भाव अत्यंत बलिए, ठीक है, नॉर्मल सा दिन जाएगा। कुछ रुके हुए कार्य पूर्ण हो सकते हैं। उपाय यह है कि आपको बजरंग बाण का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका नौ, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। कन्या वर्गो, देखिए जो भी आ, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ मैटर करती है आपके जीवन में वो है आप। बाकी चीज़ें आपके इर्द गिर्द घूमती रहेंगी, लेकिन अगर आप अपने ऊपर ही ध्यान नहीं दे पाएंगे तो क्या फ़ायदा। अपनी खुशियों पर ध्यान दीजिए, अपनी फिजिकल हेल्थ, अपनी मेंटल हेल्थ पर ध्यान दीजिए और ज़्यादा लोगों के बारे में सोचना बंद कीजिए। उसको बुरा लग जाएगा, इसको बुरा लग जाएगा। जो व्यक्ति इन चीज़ों में घुस गया वो कभी खुश नहीं रह पाएगा, क्योंकि ये इम्पॉसिबल है कि आपके कार्यों से, आपके एक्शन से, आपके बातों से हर व्यक्ति खुश रहे। लोगों को खुश करना थोड़ा बंद कीजिए, अपने ऊपर ध्यान दीजिए।
आज का दिन वैसे आपके लिए ठीक है, कुछ नया सीखने का अवसर प्राप्त हो सकता है, कुछ नया आप करने जा रहे हैं आने वाले टाइम में, उसके संबंध में भी चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, कर सकते हैं। थोड़ा सेहत का आज अवश्य ध्यान दीजिएगा, स्पेशली शाम के समय। करियर, अपने ऊपर विश्वास बढ़ाना पड़ेगा, अदरवाइज तो सब कुछ ठीक दिख रहा है। बिजनेस के हिसाब से बहुत शुभ दिन है। अगर आप मेटल या फिर ग्रॉसरी से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ, यहाँ पे चीज़ें ठीक हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ रही, स्टैग्नेशन आ गया है। वैवाहिक जीवन, कम्युनिकेशन पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा। स्टूडेंट्स, पैसों के पीछे ज़्यादा भागना बंद कीजिए, अगर उसके कारण स्टडी डिस्ट्रैक्ट हो रही है तो प्रॉब्लम होगी आगे चलकर। सेहत के हिसाब से नसों की प्रॉब्लम और इन्फेक्शंस, एलर्जीज भी तंग कर सकती हैं, इन्फेक्शन और एलर्जीज तंग कर सकती हैं। सर्वाष्टक में आपका छठा स्थान अत्यंत बली है तो ठीक है, थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन तो अवश्य बढ़ेगी, लेकिन कोई बहुत महत्वपूर्ण कार्य भी आज आपका पूरा हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। तुला, लिब्रा, आज का दिन ठीक ठाक सा है, बल्कि कहूँगा अच्छा ही है। बस ध्यान ये रखना है कि किसी पे ओवर डिपेंडेंट नहीं रहना और ना ही किसी पर विश्वास करना है। आप अपने आप से ही आज कुछ गलतियां करके अपने दिन को ख़राब कर सकते हैं, अदरवाइज़ तो आज का दिन अच्छा है। और जैसा मैंने कहा, किसी पे विश्वास करके धोखा खा सकते हैं। धन के स्वरूप से दिन अच्छा दिख रहा है, अथॉरिटी वापस जीवन में आती हुई दिख रही है और आज यात्रा के भी आपके योग बन सकते हैं। तो दिन अच्छा है, लेकिन विश्वास नहीं करना, डिपेंडेंट किसी पर नहीं रहना। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आज शाम तक कोई बहुत अच्छी न्यूज़ भी आपके पास आ सकती है। करियर, ओवर एम्बिशियस हो रहे हैं, एम्बिशियस होना कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कभी-कभी व्यक्ति ओवर एम्बिशियस हो जाता है, वैसा आपके साथ हो रहा है। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा बदलाव लाना पड़ेगा, थोड़ा रिस्क लेना पड़ेगा। जो बिजनेस करते हैं कभी-कभी रिस्क लेना ही पड़ता है, वैसा दिन आज का दिख रहा है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, चीज़ों को सरलता के साथ आगे बढ़ने दीजिएगा। वैवाहिक जीवन, अगर एक दूसरे के साथ बातचीत आप ढंग से नहीं कर पा रहे, साथ में पाँच मिनट भी बैठकर बात नहीं कर पाते, तो प्रॉब्लम कुछ बड़ी ही है। अगर ऐसा हो रहा है तो इस चीज़ पर विचार कीजिए, इसको ठीक करने का प्रयास कीजिए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, और इन्फॉर्मेशन गैदर कीजिए, अभी बहुत चीज़ें हैं जिसके बारे में आपको क्लैरिटी नहीं है। सेहत, चेस्ट की प्रॉब्लम, थायराइड की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, ओवरऑल दिन अच्छा रहेगा, बस डिपेंडेंसी किसी पर नहीं रखनी। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक आपका वन, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। स्कॉर्पियो, थोड़ा सा सेंसिटिव दिन रहेगा। इसके साथ ही आपकी संगत पर ध्यान दीजिए। कुछ लोग हैं जो आपकी बहुत तारीफ़ें आजकल कर रहे हैं, और जब कोई अचानक से तारीफ़ें करना शुरू कर देता है, समझ जाइए कि या तो उसका कोई काम है या फिर वो कहीं ना कहीं आपको ही आगे कुछ ठेस पहुंचा सकता है। तो अगर ऐसा हो रहा है तो थोड़ा संभल जाइएगा। कभी भी अचानक से जब तारीफ़ें स्टार्ट होती हैं थोड़ा सा संभल जाना चाहिए, क्योंकि ये सब माया का खेल होता है। माया हमारे आसपास कुछ ना कुछ खेल रचती रहती है, तो थोड़ा सा संभल जाइए। कुछ कार्य पूर्ण हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं दिख रही। एक लीडरशिप दिखानी पड़ेगी आपको, आगे अगर बढ़ना है, अगर जीवन में बदलाव लाने हैं तो एक लीडर की तरह उभरना पड़ेगा, जो व्यक्तित्व भी होता है वृश्चिक का, लेकिन वो रोल निभाने से थोड़ा आप पीछे हट रहे हैं आजकल। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस बड़ा अमाउंट मत कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, देखिए दिन तो ठीक ठाक है। अगर आप सर्विस इंडस्ट्री में है तो लाभ होगा, फूड एंड बेवरेज में है, इंडस्ट्री में है लाभ होगा। बिजनेस यहाँ पे थोड़ा एंग्शियस रहेंगे तो कोई गलत निर्णय ले सकते हैं, बड़ा निर्णय आज अवॉइड कीजिएगा। लव लाइफ, चीज़ें ठीक होती हैं फिर ख़राब हो जाती हैं, ठीक होती हैं फिर ख़राब हो जाती हैं, एक कंसिस्टेंसी की कमी दिख रही है। कारण क्या है, कारण देखिएगा, कारण ढूंढिएगा, तभी प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगी। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, ठीक ठाक सा दिन है। थोड़ा सपोर्टिव रहिएगा अपने लाइफ पार्टनर के लिए, आज उनके काम में उनकी मदद कीजिएगा या एटलीस्ट पूछिएगा कि क्या चल रहा है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा एंग्जाइटी ज़्यादा दिख रही है। सेहत के हिसाब से चेस्ट की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, ओवरऑल दिन आज का अच्छा ही जाएगा। बस थोड़ा सा अपने इमोशंस पर ध्यान देना है और ज़्यादा किसी की बातों में नहीं आना। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। धनु, दिन की शुरुआत थोड़ी सी नेगेटिव हो सकती है, दिन की शुरुआत थोड़ी सेंसिटिव हो सकती है। कोशिश कीजिएगा कि सुबह के टाइम किसी से बातचीत ना करें, क्योंकि फिर वो एक गलत जोन में जाकर आप बातचीत करेंगे और कुछ गलत चीज़ें बोल सकते हैं जो शायद बाद में रिग्रेट करेंगे। वैसे दिन अच्छा है आज का, अध्यात्म की साइड भी जाते हुए दिख रहे हैं, भाग्य भी साथ देगा आपको, यात्रा के भी योग बन सकते हैं आपके। मल्टीटास्किंग आज अवॉइड कीजिएगा। ऐसा लग रहा है कि आजकल बहुत मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, ये भी करना है वो भी करना है, उसके कारण स्ट्रेस ज़्यादा हो जाता है और कार्य भी बिगड़ जाता है। इन्वेस्टमेंट थोड़ा अवॉइड कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। कोई बहुत एक्साइटिंग न्यूज़ आज आपके लिए आ सकती है। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे सब कुछ ठीक दिख रहा है। अगर आप सर्विस इंडस्ट्री में है, कंसल्टेशन बेस्ड कुछ कार्य है आपका, मौखिक कार्य यानी कि जिसमें बोलना बहुत पड़ता है, अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस, बिजनेस में भी आज का दिन ठीक ही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। हाँ, आ, कुछ बदलाव लाने पड़ेंगे और आपको भी पता है कि ये चेंज करना है, वो चेंज करना है, लेकिन वो चेंज अभी इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे, इस पर काम कीजिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, दिन ठीक ठाक है। बस एक ही चीज़ कहूँगा कि ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ज़्यादा मत रखिएगा। वैवाहिक जीवन तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, साथ मिलेगा अपने लाइफ पार्टनर का। स्टूडेंट्स, बहुत अनप्रैक्टिकलिटी दिख रही है, वास्तविकता में वापस आ जाइए। सेहत के हिसाब से आंखों के रोग और सर के रोग तंग करें। सर्वाष्टक में आपका तीसरा स्थान अत्यंत बली है, तो यात्रा के जैसा मैंने कहा योग अचानक से बन सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका आठ, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कैप्रिकॉन मकर, देखिए दिन तो ठीक ठाक है, लेकिन चीज़ों को बहुत ओवर एनालाइज करते हैं, ओवर कॉम्प्लिकेट कर रहे हैं। चीज़ों को सरलतम कीजिए, सरल कीजिए, तभी आपका जीवन आगे बढ़ेगा। धन के रूप से तो दिन अच्छा दिख रहा है, वाणी पर थोड़ा नियंत्रण रखिए, कम बोलेंगे तो अच्छा रहेगा। आज धोखा मिल सकता है तो किसी पे विश्वास ज़्यादा मत कीजिएगा, भले ही कोई आपका कितना भी नज़दीकी हो, स्पेशली पैसे के मामले में। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यात्रा के योग अचानक से बन सकते हैं। करियर के हिसाब से इवेंट मैनेजमेंट से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। बिजनेस कुछ चैलेंजेस आ रहे हैं, उनको सॉल्व कर लीजिए, अवॉइड मत कीजिए। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कम्युनिकेशन बार बार ख़राब हो जाती है, दो तीन दिन सब अच्छा चलता है, फिर बातचीत ख़राब हो जाती है। क्यों ये प्रॉब्लम आ रही है, पहले उस जड़ तक पहुंचिए। वैवाहिक जीवन थोड़ा सेंसिटिव दिन है, कुछ ऐसी बात मत कीजिएगा जो आपको पता है कि गलत डायरेक्शन में चीज़ों को ले जाएगी। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन ठीक ठाक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। आ, हाँ, थोड़ा लेजीनेस दिख रहा है, लेकिन सर्वाष्टक के हिसाब, सॉरी, सेहत के हिसाब से आपको नसों की प्रॉब्लम और चेस्ट संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक में आपका धन स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, धन के स्वरूप से तो दिन आज का ठीक ही दिख रहा है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कुंभ एक्वेरियस, आज का दिन आपके लिए वैसे तो देखिए ठीक दिख रहा है, आ, बस थोड़ा सा वास्तविकता में वापस आ जाइए, थोड़ा सा अनप्रैक्टिकल आजकल हो रहे हैं। ज़्यादा मदद किसी की मत कीजिएगा आज, अपने काम से काम रखिएगा। प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे हैं तो उसके लिए आज का दिन अच्छा है, या फिर चीज़ें आगे बढ़ेंगी, कुछ क्लैरिटी आ जाएगी। इन्वेस्टमेंट से बचिएगा, क्योंकि जल्दबाजी में कुछ इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जो गलत आपको रिजल्ट देकर जाएगी। कई चीज़ें हैं जो थोड़ी सी अनक्लियर हैं, कुछ काम है जो बनते बनते आजकल छूट रहे हैं, उन चीज़ों को पूर्ण करने के लिए, उन चीज़ों में क्लैरिटी लाने के लिए आज का दिन अच्छा है। थोड़ा प्रयास करना पड़ेगा। करियर ठीक ठाक सा दिन है, कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं दिख रही, बस हाँ ज़्यादा मजाक मत कीजिएगा, ज़्यादा अनप्रोफेशनल मत रहिएगा कार्यक्षेत्र में। बिजनेस, अगर आपका कार्य फाइनेंस से संबंधित या रियल एस्टेट से संबंधित है तो लाभ होगा। लव लाइफ, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि समझ में, अंडरस्टैंडिंग में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है और ये प्रॉब्लम बढ़ती ही जा रही है, कम नहीं हो रही। अगर ऐसा हो रहा है, निरंतर ऐसा हो रहा है, इस पर काम कीजिए। छुपाते हैं दोनों ही लोग एक दूसरे से बहुत चीज़ें छुपा रहे हैं। वैवाहिक जीवन, यहाँ सब कुछ ठीक दिख रहा है, अगर प्रॉब्लम चल रही थी उनका अंत हो सकता है। स्टूडेंट्स, फोकस की कमी दिख रही है सेहत के हिसाब से, पेट के रोग सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थान अत्यंत बली है तो ठीक है, ओवरऑल दिन आज का अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका तीन, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। पाइसेस मीन थोड़ी सी ग्लानि की भावना, थोड़ी सी गिल्ट की फीलिंग आज रहेगी। हो सकता है कुछ कार्य अपूर्ण रह रहे हैं अपनी ही गलती से, या अपना बेस्ट आप नहीं दे पा रहे कुछ चीज़ों को, अपने कार्य को हो सकता है, पर्सनल लाइफ को हो सकता है, वो चीज़ें थोड़ी ग्लानि की भावना उत्पन्न करेगी। दिन के शुरुआती भाग में ज़्यादा रहेगा, उसके बाद चीज़ें ठीक होती जाएंगी। ज़्यादा सोचिएगा मत, लेकिन आज आज एक बार उस जोन में चले गए जहाँ पे ओवर थिंकिंग स्टार्ट हो गई, फिर उससे निकलना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। अपने ऊपर विश्वास दिखाइए और बहुत कुछ आप कर सकते हैं, लेकिन वो विश्वास की बार बार आपूर्ति हो जाती है, उसके कारण बनते बनते आपके कार्य बिगड़ जाते हैं। थोड़ा सा अपने ऊपर विश्वास बढ़ाइए, बहुत कुछ और कर सकते हैं अपने विश्वास को अगर आपने और इम्प्रूव किया। इन्वेस्टमेंट नहीं, बिल्कुल मत कीजिएगा आज, इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा दिन नहीं है। अपनी फिजिकल सेहत पर बहुत काम करना पड़ेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, और सॉरी करियर की बात है, दिन अच्छा है। अगर फाइनेंस फील्ड में है लाभ होगा। बिजनेस, बिजनेस में तो आज का दिन बहुत ही अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा। ट्रैवल, टूरिज्म, कंसल्टेशन, फाइनेंस, इनसे जुड़ा कुछ बिजनेस है, लाभ होगा। लव लाइफ, थोड़ा केयर कीजिए अपने पार्टनर की, केयरिंग जो एटीट्यूड है आपका उसमें कमी दिख रही है। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक सा है, सरलतम दिन रहेगा, ज़्यादा बातचीत मत कीजिएगा। स्टूडेंट्स, आज का दिन फोकस की कमी दिख रही है और बहुत अनिश्चितता दिख रही है। सेहत के हिसाब से सर के रोग, नसों के रोग, सर्वाष्टक में आपका बारहवां स्थान फिर से अत्यंत बली है। सेहत का ध्यान रेगुलरली दीजिए, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से बारहवां स्थान आपका बली चल रहा है, तो हो सकता है सेहत बिगड़ रही हो निरंतर, इस पर काम कीजिए। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तो ये था सोलह मई का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।